हेलो फ्रेंड्स इंजाबी नीटिंग चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये एक बहुत ही इजी डिजाइन जिसे आप लेडीज, गर्ल्स, जैंड्स या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो 20 सलाईयों का डिजाइन है, इस डिजाइन के लिए हमें 11 के मल्टीपल फंदे चाहिए वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें बेल आइकन को दबाने से आपको मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसे लगी ये इस सलाई में मैंने 22 फंदे डिजाइन के लिए और 2 फंदे किनारी के लिए टोटल 24 फंदे डालें चलिए शुरू करते हैं एक नंबर स्वाई पहला फंदा उतारें धागा आगे ग्यारा फंदे उल्टे बुने अ अब हमने ये पांच फंदों को सलाई से उतार लेना है उतारने के बाद पिछले चार फंदों को उल्टे हत की सलाई पर लेकर जाना है और एक फंदे को सीधे हत की सलाई ऐसे पलटने के बाद दोबारा उसे उल्टे हत की सलाई पर ले आएं और अब पांचों फंदे सीधे बुने ऐसे ये पांच फंदे सीधे बुनने के बाद अब एक फंदा सीधा बुनने के बाद अब अगले पांच फंदों को फिर सलाई से उतारना है पीछे वले चार फंदों को सीधे हथ की सलाई पर लेकर जाना है और आगे वले एक फंदे को उल्टे हथ की सलाई ऐसे ले जाने के बाद पांचों फंदों को उल्टे हथ की सलाई पर ले आना है एक बार एक फंदे को राइट हैंड ट्विस्ट करना है और दूसरी बार लेफ्ट हैंड ऐसे ट्विस्ट करने के बाद पांचों फंदों को सीधव ये पांच पंदे सीधे बुनने के बाद किनारी वला पंदा सीधे बुनने इस डिजाइन की उल्टी सलाईया सारी उल्टी बुननी है तो पहला पंदा उतारें और सारी सलाई उल्टी बुननी जैसे हम ये दो नमबर सलाई बना रहे हैं सारी उल्टी सलाइयां वैसे ही बुनने तीन नमबर सलाइं पहला फंदा उतारें धागा आगे 11 फंदे उल्टे बुने पहली दस सलाइयों में हमने यह पहले 11 फंदे ऐसे ही उल्टे बुननें 11 फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे 3 फंदे सीधे बुने 3 फंदे सीधे बुनने के बाद 2 फंदों को एक साथ बुन कर 2 का एक बनाए दो का एक बनाने के बाद धागा पुमाएं एक फंदा सीधा बुने फिर धागा पुमाएं अब 2 फंदों को उतार कर दोबारा सलाई पर लेकर जाएं और पीछे से बुनते हुए दो का एक बनाएं ये दो का एक बिनाने के बाद तीन फंदे सीधे और किनारी वाला फंदा भी सीधा पांच नंबर्स लाएगे पहला फंदा उतारें धागा आगे ग्यारा फंदे उल्टे बुने ग्यारा फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे दो फंदे सीधे बुने दो फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदों को एक साथ बुनकर दो का एक बनाएं धागा भुमाएं तीन फंदे सीधे बुने तीन फंदे सीधे बुनने के बाद फिर धागा घुमाएं दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद दो फंदे सीधे बुनें किनारी बला फंदा भी सीधा भी साथ नमबर्स लाइएं पहला फंदा उतारें धागा आगे ग्यारां फंदे उल्टे बुने ग्यारां फंदे उल्टे बुने के बाद धागा पीछे एक फंदा सीधा बुने एक फंदा सीधा बुने के बाद दो फंदों को एक साथ बुनकर दो का एक बनाएं धागा घुमाएं पांच फंदे सीधे बुने पांच फंदे सीधे बुनने के बाद धागा गुमाएं दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद एक फंदा सीधा बुने और किनारी वला फंदा सीधा बुने नौ नमबर्स लाएं पहला फंदा उतारें धागा आगे ग्यारां फंदे उल्टे बुने ग्यारां फंदे उल्टे बुनने के धागा पीछे दो फंदों को एक साथ बुनकर दो का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद धागा घुमाएं साथ फंदे सीधे बुने साथ फंदे सीधे बुनने के बाद फिर धागा घुमाएं दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं और किनारी वाला फंदा सीधा बुन यह दत सलाईया बुनने के बाद अब हमने अगली दत सलाईयों में इस डिजाइन की जगाँ को चेंज कर देना है जो हम ये उल्टे उल्टे फंदे बुनते आ रहे हैं उन्हें हमने इस डिजाइन के उपर बनाना है और जो हमने पहले उल्टे फंदे बुन हैं उनके उपर अब हमने डिजाइन बनाना है तो 11 नमबर सलाई में पहला फंदा उतारें उतारने के बाद ये पहले 5 फंदों को सलाई से उतारें उतारने के बाद पिछले 4 फंदों को उल्टे हाथ की सलाई पर लेकर जाएं और एक फंदे को राइट हैंड ट्विस्ट करते हुए आगे लाएं ऐसे ट्विस्ट करने के ब पांचों फंदों को सीधा बुने के बाद एक फंदा सीधा बुने अब हमने फिर इन पांच फंदों को लेप्ट एंड साइड ट्विस्ट करना है तो पांचों फंदों को सलाई से उतारें पीछे वाले फंदों को सीधे आद की सलाई पर लें पहले फंदे को सीधे आद की सलाई पर लेते हुए left hand side twist करें अब पांचों फंदों को सलाई पर लेकर आएं और सीधव लें ऐसे ये 11 फंदों का pattern बनाने के बाद धागा आगे अगले 11 फंदे उल्टे बुने 11 फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे किना ये वाला फंदा सीधा बुने 13 नंबर सलाई पहला फंदा उतारें तीन फंदे सीधे बुने तीन फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदों को एक साथ बुनकर दो का एक बनाएं धागा गुमाएं एक फंदा सीधा बुने फिर धागा गुमाएं दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद तीन फंदे सीधे बुने ये तीन फंदे सीधे बुनने के बाद धागा आगे ग्यारा फंदे उल्टे बुने धागा पीछे किनारी वाल फंदा सीधा बुने पंदरा नंबर सलाई में पहला फंदा उतारें दो फंदे सीधे बुने दो फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदों को एक साथ बुन कर दो का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद धागा घुमाएं तीन फंदे सीधे बुने तीन फंदे सीधे बुने के बाद फिर धागा घुमाएं दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद दो फंदे सीधे बुने धागा आगे, ग्याराव फंदे उल्टे बुने धागा पीछे, किनारी वाला फंदा सीधा बुने सत्रा नंबर स्लाई में, पहला फंदा उटा रहें एक फंदा सीधा बुने दो फंदों को एक साथ बुनकर दो का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद धागा घुमाएं पांच फंदे सीधे बुने पांच फंदे सीधे बुनने के बाद धागा घुमाएं दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं दो काएक बनाने के बाद एक फंदा सीधा बुने धागा आगे ग्यारां फंदे उल्टे बुने धागा पीछे किनारी वाला फंदा सीधा बुने 19 नमबर सलाई में पहला फंदा टारें दो फंदों को एक साथ बुनकर दो काएक बनाए दो काएक बनाने के बाद धागा खुमाए साथ फंदे सीधे बुने साथ फंदे सीधे बुनने के बाद धागा खुमाए दो फंदों को उतार कर दो काएक बनाए दो काएक बनाने के बाद धागा आगे ग्यारा फंदे उल्टे बुने धागा पीछे किनारी वाला फंदा सीधा बुने ऐसे हमने ये 20 सलाईयां कम्प्लीट करनी है और हमारे ये डिजाइन तयार हो जाएगा मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक्स फ्रेंड्स झाला फंदे बुने